नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Dhoop Dhunuchi Aarti में। दोस्तों Q & A सेशन जैसे कि मैंने कुछ दिन पहले ही एक किया था, तो आज का Q & A जो सेशन है वो मैं सिर्फ अपने कॉलेज में पढ़ने वाले भाइयों के लिए कर रहा हूँ। भाइयों या बहनों बोल सकते हैं, ज़्यादातर जो सवाल मुझे मिले हैं वो भाइयों से ही मिले हैं, पर हाँ ऐसे जो बहनें भी पढ़ते हैं उन्हें भी उपकार मिलेगा। वैसे ज़्यादातर इनमें से जिन्होंने भी मुझे सवाल भेजे थे, मेल करके भेजे थे, इसमें से ज़्यादातर सवाल जो है उसमें से जो है कई सारे सवाल तो मुझे मिले ही, और वो ज़्यादातर जो है ग्रेजुएशन की पढ़ाई कर रहे हैं, कुछ ने कहा है कि वो मास्टर्स की पढ़ाई कर रहे हैं, और ज़्यादातर जो है वो हॉस्टल में रहते हैं, तो उनके कुछ सुविधाएं हैं, असुविधाएं हैं, उसी के ऊपर जो है उन्होंने Sawal Jawab मतलब उन, उनके सवाल का जवाब देने के लिए कहा था। तो मैंने कईयों को जो है मेल कर भी दिया है, पर मुझे लगा कि एक जो है वीडियो भी उनके लिए बना देते। केवल जो है ये कॉलेज वाले जो मेरे भाई और बहन हैं, मैं केवल जो है उनके लिए वीडियो बना रहा हूँ। पर हाँ, विषय जो है वो देखा जाए तो इधर उधर से कई लोगों के साथ मेल खा ही जाएंगे, तो आप भी जो है इससे फ़ायदा आप लोगों को भी मिल सकता है दोस्तों। तो कॉलेज वाले मेरे पहले भाई जो है वो हितेश जैन हैं, वो लिखते हैं कि दादा हम जैन हैं, जय जिनेंद्र। आप धूप के ऊपर वीडियोस बनाते हैं, ये बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि जैन धर्म में धूप करने की एक बहुत बड़ी परंपरा है। आप मुझे ये बताइए कि क्या हमें जो है धूप प्रतिदिन केवल धुनुची धूप से ही करना चाहिए, या फिर जो है हम धूप बत्ती या फिर दूसरे धूप का प्रयोग कर सकते हैं? ये वैसे मैंने ये सवाल जो है इसका जवाब मैंने कई बार दे दिया है कि अगर हम जो है धूप निवेदन कर रहे हैं तो उसमें केवल जो है धुनुची धूप के माध्यम से ही जो है आ, हमें धूप करना चाहिए, हमें धूप बत्ती या अगरबत्ती का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। आ, और धुनुची धूप में जैसे कि गोबर के कंडे कई जगह पर नहीं मिलता है और कई जगह पर लाकर जलाना भी थोड़ा मुश्किल होता है, खासकर शुद्ध वाले जो गोबर के कंडे हैं उसे लेकर। तो आजकल कई लोग मुझे ये सवाल कर रहे हैं जो कि जो धूप नैवेद्यम नाम का एक मिलता है, मतलब एक तैयार वाला वो धूप कप जो होता है वो मिल रहा है, तो क्या उससे भगवान को धूप किया जा सकता है, या फिर जो है आप जिस तरीके से मैं बताता हूँ, यानी कि जो नारियल के छिलके वगैरह जलाकर जो है उसी तरीके से। तो धूपाग्नि अगर जलाना है तो नारियल के छिलके या गोबर के कंडे में ही जलाना होगा। गोबर के कंडे अगर नहीं मिल रहे हैं तो नारियल के छिलके का हम इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें समस्या बिल्कुल नहीं है। पर जो है धूपाग्नि जलाकर ही जो है हमें धूप करना चाहिए। और अगर हम धूप कर ही रहे हैं, धूप का अगर हमें पूर्ण फल चाहिए और पूरी तरीके से जो है हम भगवत भक्ति के पथ पर चलकर जो है एक सही विधान के तौर पर धूप करना चाहते हैं, तो उसमें धुनुची धूप जो है वो धूपाग्नि यानी कि नारियल के छिलके में घी के बाती या फिर जो है कपूर से जलाना चाहिए। ये मैं आ, कई सारे वीडियोस में बता चुका हूँ दोस्तों, पर फिर भी जो है इसके ऊपर सवाल आ जाते हैं और फिर से जो है मुझे इसका सवाल का जवाब देना पड़ता है। तो भाई मेरे हितेश जैन भाई जो है आ, उनका सवाल का जवाब यही था और उनके साथ साथ कई कईयों ने भी ये सवाल पूछा है। तो उन्होंने जो है धूप के विषय में Dhoop Dhunuchi Aarti की और भी कुछ लिखा है उन्होंने Dhoop Dhunuchi Aarti के विषय में जो है। तो Dhoop Dhunuchi Aarti उन्हें बहुत पसंद है क्योंकि धूप करने की परंपरा जैसे जैन धर्म में भी बहुत प्रचलित है। और अब एक्चुअली धूप तो एक सनातन प्रक्रिया है, तो देखा जाए तो हर संप्रदाय में, हर धर्म में, हर मत में जो है धूप दीप ये बहुत कॉमन चीज़ है। तो ये जो है हमें प्राचीन और सनातन जो पद्धति है उसका अनुसरण करके ही हमेशा करना चाहिए। अब दूसरा सवाल हमें करते हैं समृद्ध अग्रवाल, वो बोल रहे हैं कि दादा मैं हॉस्टल में रहता हूँ तो सुबह की जो पूजा जब मैं करता हूँ तो वहाँ पर जो है आ, सभी लोग मुझे दादा ही बोल रहे हैं आजकल। ये बहुत अच्छा लग रहा है वैसे सुनने में आ, कि सभी लोग जिस तरीके से मतलब एक संबंध हो जाता है, सभी लोग जब एक ही संबोधन से पुकारते हैं तो कई लोग जैसे मुझे दादा पहले पहले में सभी लोग दादा नहीं बोला करते थे, कई लोग भैया भी बोला करते थे, आज भी कहते हैं कई लोग, पर अभी जो है मैं देख रहा हूँ कि ज़्यादातर लोगों के लिए दादा शब्द जो है, दादा जो संबोधन है एक्चुअली वो बहुत कॉमन होता जा रहा है और सभी लोग यही दादा कह के ही पुकार रहे हैं, तो बहुत अच्छा लगता है ये जब मेरे खासकर ऐसे छोटे-छोटे भाई जब इस तरीके से जो है पुकारते हैं, एक अपनापन सा महसूस होता है। तो उनका सवाल है, मेरे अग्रवाल भाई का सवाल है कि हॉस्टल में रहते हुए जो है मैं सुबह के समय पूजा के टाइम शंख बजाता हूँ, पर कई लोग ऑब्जेक्शन करते हैं, तो क्या मैं शंख बजाना स्किप करूँ या नहीं? तो देखिए दोस्तों, ये आ, मेरे भाई जो हैं आ, और दोस्तों सभी के लिए ये ये कई लोगों के प्रॉब्लम हो सकते हैं। मतलब वो सिर्फ हॉस्टल में रहते हैं तो हॉस्टल का प्रॉब्लम नहीं है ये, ये कई लोग जो कि फ्लैट में रहते हैं ना उनका भी ये प्रॉब्लम है। उनका क्या प्रॉब्लम है कि हो सकता है कि आप जो है पाँच बजे सुबह को उठकर पूजा कर रहे हैं, उस समय आपके पास वाले फ्लैट में जो लोग रह रहे हैं वो शायद नींद में रह रहे हैं। तो अब जो है अगर हम शंख बजाते हैं, घंटी बजाते हैं, तो कई समय वो ऑब्जेक्शन करते हैं कि आप जो है इतने सुबह सुबह जो है ये सारी चीज़ें प्रतिदिन अगर आप करते हैं खासकर जो है, तो कई समय ऑब्जेक्शन आ जाता है। कई लोग भजन गा के भी पूजन करते हैं बहुत सुबह सुबह, तो उससे भी ऑब्जेक्शन आता है। तो ये हॉस्टल की सिर्फ समस्या नहीं है, ये जो है ये हर जगह मतलब फ्लैट में आजकल तो लोगों की, क्योंकि फ्लैट में रहने की प्रचलन बढ़ रहे हैं, तो अब कई लोग कहेंगे कि इसलिए तो हमें फ्लैट कल्चर को अपनाना ही नहीं चाहिए, हमें जो है अपना घर ही सही लगता है। तो देखिए दोस्तों, हमें जो है समय के साथ साथ हमारे जीवन शैली में परिवर्तन आया है और हमें उस चीज़ को एक्सेप्ट करके ही चलना पड़ेगा। हम जो है ना इन सारी चीज़ों में अगर कहें कि हम फ्लैट में नहीं रहेंगे या फिर हम कभी हॉस्टल नहीं जाएंगे तो ऐसा तो नहीं हो सकता और ऐसा संभव भी नहीं है। तो इसलिए जो है हमें जो है इसके कुछ बीच का रास्ता निकालना पड़ेगा। बीच का रास्ते का क्या मतलब है, हमारी पूजा का टाइमिंग भी जो है वो ख़राब ना हो, हम जो है अपनी पूजा भी पूर्णता से करें और उसके साथ साथ जो है किसी को किसी भी प्रकार की कोई समस्या भी ना हो। तो जैसे कि हम शंख अगर बजाना चाहते हैं तो हम केवल जो है संध्या के समय भी बजा सकते हैं। सुबह के समय जब हम भगवान को जागरण कर रहे हैं तो हम जो है इस तरीके से जो है भगवान का नाम लेते हुए ताली बजाते हुए भी जो है हम भगवान को जगा सकते हैं। और ये भी हम बोल सकते हैं कि हे प्रभु आप उठ जाइए, माँ अब आप उठ जाइए, सुबह हो चुका है, मंगल आरती का समय हो चुका है। तो इस तरीके से भी जो है ना आप कर सकते, क्योंकि आ, हमें आ, आप जो है प्रतिदिन आ, आप कहेंगे कि नहीं मैं करूँगा ही, मैं ये करूँगा ही, और उसके साथ साथ क्या हो रहा है कि आसपास के लोगों से या फिर आपके हॉस्टल में रहने वाले लोगों से आपका प्रतिदिन झगड़ा हो रहा है, इससे आपका मन ही अशांत रहेगा। तो जब मन अशांत रहेगा तो आपके उस पूजा, उस कार्य का करने का ना आप कर तो रहे हैं, आप ज़बरदस्ती या फिर किसी चीज़ का विरोध करके जो है उस विषय को कर तो रहे हैं, पर जो है आपके मन अशांत रहे, रहेगा। देखिएगा तो इससे जो है अब, अब वो हमें हर चीज़ से तो नहीं रोक सकते। हम धूप दीप करेंगे, हम जो है आरती करेंगे, इन सारी चीज़ों से तो हमें नहीं रोक सकते। तो हम जो है धूप दीप मंत्र बोलते हुए या फिर प्रभु के जय ध्वनि करते हुए जो है जय ध्वनि करते हुए उन्हें जगा ले और धूप दीप से आरती करते हुए, कपूर से आरती करते हुए जो है जय ध्वनि के साथ ही हम उनकी आरती करते, तो वो हमें इन सारी चीज़ों से तो मूल विषय से तो हमें रोक नहीं पाएंगे। तो इसलिए जो है हमें अपने मूल विषय पर ध्यान देना है। हमें अगर शंख ध्वनि या घंटा ध्वनि से किसी को समस्या हो रहा है तो बहुत ज़्यादा विरोध, बहुत ज़्यादा अशांति में ना जाकर आप जो है उसे आप स्किप कर सकते हैं उस समय के लिए। संध्या के समय जो है आप अवश्य करिए। अब संध्या के समय भी अगर आपको कोई कहता है कि नहीं संध्या के समय भी आप रोज़ क्यों करते, तब आप जो है उन्हें बोल सकते हैं कि आ, आ, संध्या के समय जो होता है वो भगवान के इस प्रकार से अर्चना का ही समय होता है। आपने जो मुझे कहा है मैं आपकी बातों को समझकर जो है आ, मैंने उस चीज़ को उस समय स्किप किया, मैंने अपनी भगवान की पूजा को दूसरे तरीके से जो है मूल विषय को रखकर मैंने मैनेज किया, पर आप मुझे संध्या के समय भी नहीं रोक सकते क्योंकि ये अब मेरा अधिकार है। ये मेरा अधिकार है कि मैं अपने प्रभु की पूजा जो है शंख घंटी के साथ संध्या के समय अवश्य करूंगा। तो हर समय जो जैसे कि हमें नतमस्तक भी नहीं होना है और हर समय जो है हमें अशांति में भी नहीं जाना है। तो बस हमें जो है एक बीच का रास्ता निकलना है। हमें कभी भी जो है बहुत ज़्यादा नरम नहीं होना है और कभी भी जो है बहुत ज़्यादा किसी विषय को लेकर कठिन या सख्त सख्त जो है वो नहीं होना है। हमें दूसरों के विषय को हम समझेंगे ज़रूर, पर जो देखा जाए कि नहीं वो सिर्फ जो है अपने किसी विषय को सिद्ध करने के लिए सारे कार्य कर रहे हैं, तब हम उनका विरोध ज़रूर करेंगे। पर अगर जो देखा जाए कि नहीं अगर हम जो इस समय स्किप करते हैं तो सच में उन्हें शायद समस्या हो रही है। बच्चों जैसे कि बच्चे भी रहते तो बच्चे भी जाग जाते हैं, कई समय ये सारी समस्या होती है सुबह के समय, तो ठीक है। हॉस्टल में भी जो लोग रहते हैं तो कई समय होता है बच्चे जो है रात भर कई समय पढ़ाई करते हैं। अब कई लोग कहेंगे कि रात भर पढ़ाई करने की क्या ज़रूरत है, सुबह के समय उठकर भी तो पढ़ाई की जा सकती है। तो ये हर किसी के अपने अपने विषय होते हैं, हम इसे नहीं बोल सकते कि कौन रात में पढ़ाई करेगा और कौन सुबह में पढ़ाई करेगा, तो वो उनके अपने विषय हो सकते हैं। तो हम जो है वहाँ पर जो है ये इस विषय को थोड़ा हम स्किप करके हम अपनी मूल पूजा को अवश्य कर सकते हैं। पर संध्या के समय भी अगर हमें रोका जाए तब हम जो है इसके विषय में ज़रूर उन्हें भी कहेंगे, मतलब तब जो है हम उल्टा उन्हें पूछेंगे ज़रूर और उन्हें हम कहेंगे कि हम ज़रूर करेंगे। हम संध्या के समय आप हमसे यह हक छीन नहीं सकते कि हम शंख घंटी बजाकर जो है अपने प्रभु की आराधना करें, चाहे आप हॉस्टल में रहे चाहे आप फ्लैट में रहे। तो ये विषय जो है मुझे लगता है अब आपको समझ में आ गया है कि बेकार की अशांति में ना जाकर आप अगर थोड़े बहुत मैनेज करके जो है भगवान की पूजा कर पाए, क्योंकि देखिए ये कोई बहुत बड़ी फ़र्क नहीं पड़ेगा। भगवान की आप अगर श्रद्धा के साथ धूप दीप आरती के साथ पूर्ण पूजन करते हैं ना तो वही बहुत बड़ी बात है। वहाँ पर अगर आप एक बार अगर शंख नहीं बजा रहे हैं तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो इस विषय को जो है थोड़ा सा आप समझकर इस तरीके से मैनेज कर लीजिएगा। हॉस्टल वालों को या फिर फ्लैट वालों को ना कई सारे समस्या होते रहते। अब ये इन सारी चीज़ों को लेकर हमें चलना ही है दोस्तों। अब हम ये नहीं बोल पाएंगे कभी भी कि हमें हॉस्टल या फ्लैट नहीं जाना है या फिर नौकरी करनी तो कई समय हमें बाहर रहना पड़ता है, तो वहाँ पर भी कई सारे ऐसे समस्याओं का सामना करना होता है। और सभी जो है आपके धर्म कार्य में, आपके जो पूजा कार्य में जो है सहयोग करेंगे ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो हमें देखना होगा कि किस समय जो है सच में असुविधाएं हो सकती है लोगों को और किस समय वो जो है केवल जो है मतलब कुछ लोग होते हैं ना केवल जो है लोगों को बस परेशान करने में उन्हें मज़ा आता है। तो ये विषय बस समझकर जो है हमें अपनी पूजा कार्य को जो है वो करना है। कभी भी ना लोगों को सिर पे चढ़ने नहीं देना चाहिए। हम असुविधाओं की उनके ज़रूर देखेंगे पर सिर पे कभी नहीं चढ़ने देना चाहिए कि हम जो है सुबह के समय पे अगर, अगर वो शाम के समय भी वही विषय कहते हैं तब जो है हमें उसका विरोध करना चाहिए, क्योंकि सिर पे कभी चढ़ने नहीं देना चाहिए। अन्याय होता है तब वो। अगर जो है हम किसी को विषय को समझकर अगर फिर भी लोग हमसे उन सारी चीज़ों का फ़ायदा लेने की कोशिश करें तो कभी भी उस चीज़ को समर्थन मत करिएगा।
यही विषय है दोस्तों। तो मुझे लगता है भाई ने जो सवाल पूछा था उसका जवाब आपको मिल गया है। अब दूसरा सवाल ये है, दूसरा भी हॉस्टल रिलेटेड ही है, सारे के सारे जैसे मैंने बताया कि मेरे कॉलेज के भाइयों का ही है। तो वो ये लिखते हैं कि भैया मेरे एक दोस्त कहता है कि रोज़ धूप करना और रोज़ सिगरेट पीना एक ही जैसा है, तो इसे अच्छा एक्चुअली ना मैंने ही बहुत हड़बड़ी में लिखा है, मैं खुद ही नहीं समझ पा रहा वो भी मैंने क्या लिखा है। <laughs> तो तो क्या धूप करने से हानि भी होती है? अच्छा, हानि भी होती है, आ, यही होता है, हड़बड़ी में कोई कार्य किया जाए ना तो वो खुद आ, बाद में खुद को ही समझ में नहीं आता है। देखिए हमारे ना कई प्रकार के मैं देखता हूँ यूट्यूब में हो या फिर कई सारे कंटेंट जो है वो गूगल में भरे पड़े हैं ऐसे विषयों पर कि धूप करना, यज्ञ करना, ये जो सा, इसके जो धुएँ हैं इसके धुएँ को जो है वो सिगरेट के साथ कहा गया है और अगरबत्ती के धुएँ को जो है उसे भी सिगरेट के साथ कहा गया है। तो अगरबत्ती या धूप बत्ती के विषय एक अलग होते हैं क्योंकि उसमें कई तरह के केमिकल चीज़ें जो है उसका इस्तेमाल होता है। पर अगर जो है अगर जो है हम यज्ञ विज्ञान की तरह से देखें या धूप विज्ञान के तौर पर देखें, धूप जलाने की प्रक्रिया, यज्ञ करने की, या मैं आपको कहता हूँ कि ये तो यज्ञ धूप है या फिर जो नित्य अग्निहोत्र है, धूप अग्निहोत्र आप बोल सकते हैं। तो धुनची धूप जलाने की जो प्रक्रिया है वो इतना वैज्ञानिक है कि वायुमंडल के जो विषाणु होते उसे नष्ट कर देते हैं। आपकी ये जो भी सारे ये एंजाइटी की समस्या होती है, आपके जो सारे मतलब तनाव की समस्या होती है, देखिएगा धूप करने के बाद ना आपको एक ऊर्जा मिलेगा जो कि एक पॉजिटिव ऊर्जा होता है। अब वो आपको कभी भी जो है वो अगरबत्ती जलाने से या फिर धूप बत्ती जलाने से उस प्रकार से नहीं होगा। अब धूप बत्ती भी कई जो होते हैं वो शुद्ध प्रकार के बनाए जाते हैं कुछ कुछ, उस बारे में मैं नहीं कहूँगा, पर फिर भी अगर मेरे आप माने तो मैं धूप बत्ती या अगरबत्ती दोनों का इस्तेमाल ही एक तरीके से वर्जित ही समझता हूँ, कम से कम मैं तो नहीं करता हूँ। अब जो लोग करते हैं उन्हें अगर बुरा लगता है तो मैं सॉरी, पर मैं इन दोनों के ही पक्ष में नहीं हूँ। धूप बत्ती या अगरबत्ती किसी के भी पक्ष में मैं उस तरीके से नहीं हूँ। तो आ, क्योंकि वैज्ञानिक तौर पर जो हमारे जो यज्ञ विज्ञान के तौर पर अगर हम देखें तो उसमें हम नित्य अग्निहोत्र यानी छोटा सा हवन अगर घर पे कर रहे हैं या फिर जो है ये जो धुनची धूप कार्य अगर हम कर रहे हैं तो उससे हमारे घर के विषाणु नष्ट हो जाते हैं, उससे हमारे मन को जो है पॉजिटिव ऊर्जा मिलता है, उससे जो है हमारे जो भी सारे दुर्गंध से देखिएगा एक प्रकार से ना कई प्रकार के कुछ ख्यालात आते हैं। मतलब आप दुर्गंध में बहुत समय तक अगर रहते हैं तो आपके मन में कई दूसरे प्रकार के विचार आते हैं। तो ये अब जो है इससे बाहर निकालने में जो है धूप हमें मदद करता है, ये जो धुनुची धूप कार्य है। और उसके साथ साथ भगवान के साथ भी जो है एक बहुत ही आध्यात्मिक संबंध बढ़ता बनता है ये जो धुनुची धूप अगर आप नित्य करते हैं तो। तो इसका सिगरेट के साथ कोई संबंध तो मुझे नहीं पता। लोग किसी भी विषय को लेकर ये ना एक एक प्रकार का एजेंडा होता है। अब हाँ देखिए, अगर आप जो है सारे जो है मतलब कमरे वगैरह सब बंद करके रखते हैं और वहाँ पर आप धूप जलाते हैं तो वो तो आपके लिए हानिकारक होगा ही। वहाँ पर धूप क्यों, आप कोई भी, आप अगर रसोई में आपका खाना बना रहे हैं तो खाना बनाते समय जो है आप अगर सारी चीज़ें बंद करके रखते हैं अपने घर के, तो खाने के वो जो तेल जल रहा है या फिर जो खाना बना रहे उसके जो धुएं से जो है उससे भी आपको कई प्रकार की बीमारी हो सकते हैं। तो धूप जो है वो भगवान के एक प्रकार से खाद्य वस्तु ही है, हव्य है एक प्रकार से। तो आ, कभी भी जो है मतलब मैं कॉन्सेप्ट के लिए यहाँ पर आपको बस ये बता रहा हूँ कि अगर आप खाना भी बना रहे हैं, क्योंकि खाना तो आप आ, आ, आपने मान लीजिए आपने धूप का स्किप कर दिया कि धूप मैं नहीं करूँगा, धूप आपने बंद कर दिया करना, अब आप खाना क्या करेंगे, खाना आप नहीं बनाएंगे क्या? तो बंद घर में अगर जो है आप खाना बना रहे हैं तो उससे, उसके धुएं से भी आपको हानि होता है। तो इसलिए जो है हम जब धूप करें तो हमारे जो है खिड़की हो, दरवाजे हो, उन्हें हमें खुला रखना चाहिए कि सफोकेशन ना हो जाए। इस विषय का बस ध्यान रखना, क्योंकि उससे जो है जब हम बंद घर में बहुत सारे धुआं जो है वो इकट्ठा हो जाता है तो हमारे श्वास लेने में जो है कई समय तकलीफ होता है, तो उससे जो है कुछ समस्या हो जाती है। क्योंकि सांस जब हम जो है बहुत मतलब हमारी सांस की जो गति जो होती है वो अगर थोड़ा धीमे धीमे लेना पड़े, क्योंकि एक घर में बहुत सारा धुआं अगर भर जाएगा तो वैसा होगा ही, तो वो एक विषय होता है। उस विषय के साथ जो है सिगरेट को जोड़ना किसी भी प्रकार की कोई समझदारी का विषय नहीं है। सिगरेट के हानिकारक विषय जो है वो अलग होते हैं। हम जो है ना ऐसे विषयों को मुझे पता नहीं ये सारे शोध कहाँ पर मिलते हैं, जबकि हमारे यहाँ पर इन सारे विषयों यज्ञ विज्ञान पर और धूप के ऊपर कई सारे शोध हुए हैं जिसमें ये संपूर्ण तरह से ये सिद्ध हो चुका है कि हमारे जो यज्ञ और जो धूप क्रिया जो पद्धति है उससे जो है हमारे घर के वातावरण को शुद्धता मिलती है, हमारे विषाणु जो है वो नष्ट हो जाते हैं और हमारे मन जो है वो तनाव मुक्त रहते हैं। तो आ, सिगरेट के साथ अब बहुत सारे लोग तो सिगरेट को लेकर कहते हैं कि हम सिगरेट पीते हैं तो हमें तनाव मुक्ति होती है, तो ये उनकी Man ki Baat है। अब लोग अगर मान ले कि नहीं हम धूप के जगह जो है हम आ, मतलब धूप और सिगरेट को इस तरीके से एक करके एक प्रकार का एक एजेंडा चलाना, मुझे लगता है ये किसी भी प्रकार से कोई सही कार्य नहीं हो रहा है। और Dhoop हमारे वातावरण को जो है वो शुद्ध करता है। आ, आ, मुझे नहीं लगता कि सिगरेट में वो सारी चीज़ें होते। सिगरेट में क्या शुद्ध घी होते, सिगरेट में क्या जो है वो गुग्गल होते, आ, आ, जो सुरधूप यानी कि पीले वाले राल उसमें होते, उसमें अगड़ू होते, उसमें चंदन होते, तो ये सारी चीज़ें क्या सिगरेट में होते हैं? जो सिगरेट और धूप एक समान हो जाएगा, जो हवन सामग्री और सिगरेट जो है वो एक समान हो जाएगा, तो ये कहाँ का लॉजिक है, मुझे कुछ समझ में नहीं आता है। अब अगरबत्ती में कई प्रकार के केमिकल जो है वो इस्तेमाल किए जाते हैं। अ-, अगर ये कहा जाए कि अगरबत्ती और सिगरेट के धुएं से हमें कुछ हानि होता है तो वो विषय एक विषय माना जा सकता है, क्योंकि अगरबत्ती में कई प्रकार के ऐसे केमिकल, कई प्रकार की ऐसी चीज़ें, कई प्रकार के ऐसे एसिड इस्तेमाल किए जाते हैं जिसके धुएं जो है वो हमारे लिए हानिकारक हो सकता है। पर जहाँ पर प्राकृतिक धूप और धूप वस्तुओं का, आ, हवन सामग्री जैसे वस्तुओं का जो है इस्तेमाल किया जा रहा है धूप करने में, तो उसमें कहाँ से सिगरेट आ रहा है? सिगरेट में कैसे जो है वो, आ, मतलब धूप में इस्तेमाल होने वाले शुद्ध चीज़ें जो है वो कैसे, आ, हम, आ, सिगरेट से उसे रिलेट कर पाते, आ, मतलब, आ, कर रहे हैं, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अगर आप लोगों को इसका लॉजिक समझ में आ रहा है ना, और जिस भाई ने मुझे पूछा है वो अगर अपने दोस्त से थोड़ा सुनकर बताए तो आ, मुझे लगता है आ, मुझे भी थोड़ा ज्ञान मिल जाएगा उससे। एक्चुअली ना हमें जानकारी का अभाव होता है, हम मूल विषय को, उसमें इस्तेमाल होने वाली चीज़ों को हम समझते नहीं, हम जानते नहीं, बस कुछ भी हम बोल देते हैं। तो सबसे पहले तो आपको ना भाई अपने दोस्त को जो है थोड़ा समझाना चाहिए। अब उसके बाद भी अगर वो नहीं समझता है तो उससे थोड़ा इग्नोर करना ही सही है, क्योंकि आपके भक्ति पथ में जो है जब कोई बाधा डालकर मतलब उल्टे सीधे चीज़ें बोलकर आपको भटकाने की कोशिश करे तो उन लोगों को थोड़ा इग्नोर करना ही सही होता है। आज जो सवाल आया है उसमें भाई ने कहा है ये बनारस में रहते हैं और मुझे कह रहे हैं कि भाई क्या हॉस्टल में रहते हुए जो है भैया भैया क्या हॉस्टल में रहते हुए जो है आ, हम धूप सेवा कर सकते हैं? हाँ बिल्कुल, धूप सेवा करने के लिए आप हॉस्टल में रहे, आप फ्लैट में रहे, आप कहीं पर भी रहे, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप अपनी दुकान में रहकर, अपने दफ्तर में रहकर भी जो है धूप सेवा कर सकते हैं, उसमें कोई समस्या नहीं। अब हाँ, सामग्री बहुत सारे जो है हर समय जुगाड़ कर पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है अगर हम हॉस्टल में रह रहे हैं। हाँ, तो उसमें आप एक काम कर सकते हैं, आप गुड़ घी जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर मिश्री और आ, केवल घी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर वो भी संभव नहीं हो रहा है तो आ, राल गुग्गुल तो आप इस्तेमाल कर ही रहे, उसके साथ साथ थोड़ा सा आप शहद जो है वो आप इस्तेमाल कर लीजिए। वैसे घी तो मिल ही जाएगा, मतलब आ, एक चम्मच घी या फिर कम से कम एक चम्मच शहद जो है वो आप धूप सेवा में इस्तेमाल कर लीजिए। तो धूप सेवा अगर आप करना चाहते हैं तो इस प्रकार से भी किया जा सकता है। आपको बहुत सारे वस्तु अगर नहीं मिल रहा है या फिर बहुत आडंबरता की भी कोई ज़रूरत नहीं है, बस राल गुग्गुल का इस्तेमाल आप कर लीजिए धूप जलाने में, धूपाग्नि ही जलाइए आप, कपूर से हो सके तो कपूर से जला लीजिए, घी के बातें अगर आप के लिए संभव होता है तो घी के बातें से ही जला लीजिए। उसके साथ साथ क्योंकि एक भाई ने मुझे लिखा था कि वो जो है वो तिल के तेल के दीपक जलाकर आरती करते हैं, वो घी के दीपक नहीं जलाते हैं हॉस्टल में, घर पे जब रहते तो वो जलाते हैं, तो उसमें समस्या बिल्कुल नहीं है। आप अगर तिल के तेल के दीपक जलाकर आरती कर रहे हैं तो समस्या उसमें नहीं है। कपूर से, थोड़े से कपूर से जो है धूपाग्नि आप जला लीजिए। अब उसमें जो है राल गुग्गुल आप दे दीजिए और उसके साथ जो है उसमें आप छोटा सा मिश्री और आ, मतलब थोड़ा सा मिश्री और घी आप दे सकते हैं, या फिर केवल घी भी दे सकते हैं, या फिर थोड़ा सा शहद आप दे सकते हैं। घी और शहद अगर आप ये खरीद कर रखेंगे ना तो आप अगर प्रतिदिन इसे इस्तेमाल मतलब प्रतिदिन के इस्तेमाल के लिए धूप सेवा के लिए घी और शहद अगर आप लेकर रखेंगे तो ये बहुत दिन तक चल जाता है। थोड़ा सा अगर आप समझ कर जो है थोड़ा थोड़ा करके ही अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो, तो धूप सेवा अगर आप अपने हॉस्टल में करना ही चाहते हैं तो इस प्रकार से भी किया जा सकता है, कोई समस्या उसमें बिल्कुल नहीं है। अब जो आखिरी सवाल है, आखिरी एक्चुअली सवाल नहीं, कई लोगों ने मुझसे कहा है, आ, तो उसमें जो है आ, सभी ने कहा है कि आपने जो ब्रह्मचर्य के ऊपर जो भैया आपने जो पोस्ट डाला था, दादा भैया बहुत सारे ऐसे विषय आए हैं मुझे, कुछ मेल मिले मुझे जो है सात आठ मेल मिले इसमें से, और सभी के सभी जो है वो कॉलेज में पढ़ने वाले हैं और उन्होंने मुझे कहा है कि दादा या फिर भैया ब्रह्मचर्य का पालन जो है वो आपने जो पोस्ट डाला था उसके ऊपर थोड़ा आप आलोकपात भी कर दीजिए। तो आलोकपात यहाँ पर करने की अलग से मैंने पोस्ट में वैसे तो पूरी तरीके से समझा कर बता दिया था, तो मैं यहाँ पर बहुत संक्षिप्त में एक विषय कहूँगा। ब्रह्मचर्य का पथ का मतलब होता है वो ब्रह्म के पथ पर चलना। ब्रह्मचर्य केवल जो है वो पुरुषों के लिए नहीं होता है, पुरुष हो या फिर नारी हो, सभी जो है वो ब्रह्मचर्य के पथ पर चल सकता है, यानी कि ब्रह्म पथ पर जो है चलने वाले ही ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं। असल में किसी भी प्रकार का कोई जो एजेंडा है उसे कायम करना जो है वो ब्रह्मचर्य नहीं है। कई लोग मुझे कह रहे हैं कि हिंदी वर्जन जो है ब्रह्मचर्य जो है वो इस विषय का हिंदी वर्जन है या नहीं, मतलब समथिंग का हिंदी वर्जन है या नहीं, जिन्होंने पूछा है उन्हें समझ में आ रहा है शायद। तो ब्रह्मचर्य जो है वो किसी विषय का कोई हिंदी वर्जन नहीं है। ब्रह्मचर्य जो है बहुत आदि समय से चल रहा है और ब्रह्मचर्य जो है वो सनातन है, ब्रह्म की उपासना आराधना के पथ पर चलने को ब्रह्मचर्य का कहा जाता है। किसी भी एजेंडा को लेकर गलत तरीके से जो है केवल ब्रह्मचर्य को अगर हम प्रस्तुत करते हैं किसी शारीरिक वृत्ति के साथ केवल जोड़कर, तो वो जो है बहुत ही एक गलत पथ है।
ब्रह्मचर्य का अर्थ होता है ईश्वर के आराधना के पथ पर चलना। श्री रामकृष्ण देव कहते हैं कि ईश्वर की भिन्न बाकी जो भी सारे वस्तु है वो अवस्तु है। तो हमारा जो मूल कर्म होता है ईश्वर आराधना, ईश्वर की भक्ति ही हमारा कर्म होता है, बाकी सारे जो है वो अकर्म होता है। हमें अकर्मों पर ध्यान नहीं देना है, हमें जो है अपने कर्म पर ध्यान देना है, हमें अपने कर्म को सशक्त करने पर ध्यान देना है। अगर हमारा कर्म सशक्त होगा, अगर हमारे एक कर्म के पथ पर हम जो है निरंतर अभ्यास से चलते रहेंगे तो हमारे अकर्म जो है, जो हमारे अकर्म का मतलब है ये जो ईश्वर के भिन्न जो भी सारे कर, जो बाकी जो कर्म है जो कि अकर्म यानी कि अवस्तु कर्म कहा गया है उसे, वो सारे कर्म जो है अपने आप छूट जाएंगे जब जो है हमारा मूल कर्म यानी कि ईश्वर आराधना और ईश्वर भक्ति ही मूल होगा। तो ब्रह्मचर्य जो है वो एक शादीशुदा इंसान के लिए भी वो ब्रह्मचर्य है, अगर वो जो है वो संपूर्ण धर्म पथ पर चलकर यानी कि ईश्वर आराधना के पथ पर वो चलना चाहता है या फिर चल रहा है। हाँ, पूर्ण जो ब्रह्मचारी होते यानी कि जिन्होंने जो है अपने आप को पूर्ण रूप से ईश्वर को समर्पित कर दिया है, वो जो है थोड़ा जल्दी जल्दी चलेंगे। और जो गृहस्थ रहकर जो है ब्रह्मचर्य का पालन कर रहे हैं यानी कि ब्रह्म पथ पर, ब्रह्म के आराधना के पथ पर चलेंगे, तो उनके गाड़ी हो सकता है कि थोड़ा जैसे कि एक ट्रेन जो है वो राजधानी की तरह चलेगा और दूसरा जो है वो थोड़ा मालगाड़ी की तरह थोड़ा धीरे धीरे चलेगा, पर उद्देश्य दोनों का, दोनों का उद्देश्य जो है वो ईश्वर आराधना है। तो ब्रह्मचर्य का मतलब ब्रह्म आराधना है, ब्रह्म के आराधना के पथ पर चलना है। ब्रह्म आराधना के पथ के बारे में मैं देखता हूँ कोई बात ही नहीं करता है, बल्कि जो है कुछ इस तरह के समथिंग जो समथिंग हिंदी वर्जन को लेकर, मतलब कहते हैं कि इन समथिंग का हिंदी वर्जन है, इसे लेकर कई प्रकार के चेहरे पर निखार आएगा कि नहीं, और ये करने से हमें ये मिलता है, वो करने से हमें वो मिलेगा, ये करने से हम उच्च स्तर पर जाएंगे, ये जाएंगे, वो जाएंगे, पर ईश्वर आराधना की ब्रह्म पथ पर चलने पर तो कोई बात ही नहीं करता है। मैंने जहाँ तक खासकर मेरे भाइयों का इस प्रकार का मेल मिलने के बाद मैंने इस तरह के जितने भी वीडियोस चेक किए हैं उसमें मुझे एक भी ऐसा वीडियो नहीं मिला, उसमें मुझे एक भी ऐसा विषय नहीं मिला जहां पर वो कह रहे हैं कि आपको ईश्वर आराधना के मूल जो कर्म है, जो कि ब्रह्मचर्य का मूल कर्म है, यानी कि जो ब्रह्म पथ पर चलना, ब्रह्म आराधना के पथ पर चलना, इस कर्म पर ध्यान केंद्रित करना, इस विषय में कोई बात ही नहीं कर रहा है। जो भी सारे शारीरिक वृत्तियों के ऊपर बात कर रहा है ना, तो उन सारे पथ पर आप जो है ये सारे रास्ते, आपको ये डाइट लेना चाहिए, वो करना चाहिए, ये करना चाहिए, ये नहीं देखना चाहिए। आप इन सारी चीज़ों को जो है बहुत समय तक नहीं रोक के रख सकते हैं जब तक जो है आपका मन जो है संपूर्ण रूप से ईश्वर आराधना में समर्पित नहीं होगा। तो हमें जो है, मैं अपने भाइयों को बोलना चाहता हूँ कि भाई, आ, भाई हो या फिर बहन हो, कोई भी हो, उन सभी को जो है ना ब्रह्मचर्य, सभी ब्रह्मचर्य सभी के लिए होता है, यहाँ पर स्त्री और पुरुष कोई मायने नहीं रखता है। उन्हें जो है मैं कहूँगा कि आप लोग इन सारी चीज़ों में कंफ्यूज मत होइए। आप जो है शारीरिक वृत्तियों पर नहीं बल्कि जो है अपनी आत्मा की वृत्ति, हमें जो है अपने स्थूल शरीर के विषय में नहीं, अपने सूक्ष्म जो शरीर है उनका जो मूल कर्तव्य, उनका जो मूल कार्य क्या है, वो है ईश्वर आराधना, ब्रह्म पथ पर चलना। हमारे जीवन का उद्देश्य ही है ब्रह्म पथ पर चलना, तो वही जो होता है असल में ब्रह्मचर्य होता है। हमारे अगर आप देखेंगे वेदों की जो धर्म है वो ब्रह्मचर्य का धर्म है। वेदों में ये नहीं कहा जा रहा है कि आप जो है अविवाहित रहकर जो है ब्रह्मचर्य का मतलब अविवाहित जो है उन्हें केवल ब्रह्मचर्य नहीं कहा जा रहा है। जो ब्रह्म पथ पर चलने वाले हैं वही जो है वो ब्रह्मचर्य चर्य है, यानी कि ब्रह्मचारी या फिर ब्रह्मचारिणी है, चाहे वो नारी हो चाहे वो पुरुष हो। पहले के समय में जैसे महिलाएं जो है वो ब्रह्म के पथ पर चलने के लिए दूसरे सारी चीज़ों का त्याग करते थे। क्यों? वो जो है वो ब्रह्म पथ उनके लिए मूल होता था, उनके लिए जो है वो ईश्वर पथ पर चलने चलना चाहते थे। तो ब्रह्म पथ मूल है यहाँ पर। ब्रह्मचर्य का अर्थ जो है वो किसी चेहरे पर निखार लाना, दाग धब्बे मिटाना जो है, और दूसरे प्रकार का कई प्रकार के जो एजेंडे चल रहे हैं आजकल वो नहीं है, वो बिल्कुल नहीं है। ब्रह्मचर्य का मूल अर्थ होता है ब्रह्म के आराधना में अपने आप को धीरे धीरे, हाँ एक दिन में नहीं होगा, एक दिन में ये अभ्यास में नहीं होगा। आप कहेंगे कि क्या आप जो है इतने बड़े बड़े बातें कर रहे हैं, आप जो है संपूर्ण रूप से इस बात को नहीं, दोस्तों इसका प्रैक्टिस करना होता है। आप जो है ना ब्रह्म पथ पर, ब्रह्म आराधना के पथ पर जब चलेंगे तो उसमें आपको प्रैक्टिस करना होगा, आपको मूल कर्म को प्रैक्टिस करना होगा। एक दिन में वो चीज़ नहीं हो सकता। मेरा कहने का यहाँ पर मतलब है कि हम जिन सारे विषयों पर जो है हम अपने टीनेजर्स जो भाई भाइयों को जो है एक तरीके से भटका रहे हैं, क्योंकि उन्हें मूल विषय ही नहीं बोल रहे हैं कि ब्रह्मचर्य असल में है क्या। ब्रह्मचर्य तो ब्रह्म के पथ पर, ब्रह्म को जानने का पथ है, ब्रह्म के आराधना का पथ है, वहां पर ब्रह्म को ब्रह्म को अपने आप को समर्पित करने का पथ है। तो उन विषयों की अगर हम मूल में ना रखकर जो है दूसरे विषयों को अगर हम केंद्र में रखकर आगे बढ़ेंगे तो हम जो है बहुत दूर तक नहीं जा पाएंगे। तो दोस्तों, मेरे भाइयों, ब्रह्मचर्य जो है आपको पालन करना है तो उसके लिए आप इस संकल्प को सबसे पहले लीजिए कि हम जो है ब्रह्म आराधना के अभ्यास को कभी भी नहीं छोड़ेंगे। हम जो है ईश्वर आराधना आराधना को ही जो है अपने जीवन का मूल वस्तु बनाएंगे। उसके साथ हमारे जो भी कर्तव्य हो रहे हैं, हम अपनी पढ़ाई पर ध्यान देंगे। ये सारी चीज़ें तो है ही, वो सारी चीज़ें तो हमारे जीवन का मतलब, क्योंकि हमने शरीर धारण किए हैं तो कई सारी चीज़ें जो है उसके साथ पढ़ाई करना, दूसरे से, पर शारीरिक वृत्ति पर हमें जो है बहुत ज़्यादा सोचना नहीं है। हमें मूल जो है अपनी आत्मा की वृत्ति यानी कि ब्रह्म उपासना, उनके आराधना, उनके उस विषय पर ध्यान देना है। तो देखिएगा दोस्तों, आपका जो है ना मूल विषय जब ब्रह्म आराधना हो जाएगा तो दूसरे विषय आपके मन से, यानी दूसरे कर्म जो है आपसे अपने आप ही छूट जाएगा। उसके लिए आपको जो है मतलब ये चेहरे के निखार, ये वे, इन सारी चीज़ों में कंफ्यूज आप मत होइए। तो मुझे लगता है आप लोगों को आपके सवाल का जवाब मिल गया है। वैसे मैं ना आराधना वाले मेरे ये चैनल है, यहाँ पर मैं इन विषयों पर बात करना नहीं चाहता हूँ। कई लोगों ने मुझे कहा है कि अलग से वीडियो बनाने के लिए, पर मैं एक्चुअली इंटरेस्टेड नहीं हूँ इस विषय में अलग से वीडियो बनाने के लिए, क्योंकि उससे जो होगा ना, इसी विषय में कई लोगों का एक दूसरा सवाल आ जाएगा, उसके बाद मुझे एक दूसरा वीडियो शायद उसके ऊपर बनाना पड़ेगा। तो मैं इस विषय में इंटरेस्ट नहीं हूँ बहुत सारे वीडियोज़ बनाने में एक्चुअली। पर विषय जो है मूल यही है कि ब्रह्मचर्य का मतलब होता है ब्रह्म के आराधना के पथ पर चलना। अगर हम ब्रह्म के आराधना के पथ में ही नहीं है, अगर हम ब्रह्म की खोज में ही नहीं है, अगर हमारा उद्देश्य ब्रह्म तक ही नहीं जाता, यानी ईश्वर तक ही नहीं जाता है, तो उस ब्रह्मचर्य का कोई मतलब नहीं है। कोई हिंदी वर्जन नहीं होता ब्रह्मचर्य का, कोई हिंदी वर्जन नहीं होता। किसी एजेंडे का कोई हिंदी वर्जन का मतलब ब्रह्मचर्य नहीं होता है। ब्रह्मचर्य मूल रूप से ईश्वर आराधना पर चलने का एक जो है पथ है, एक जो है अभ्यास है। इस विषय को जो है सबसे पहले आप समझ लीजिए। आपके ये कर्म जब बढ़ेगा तो आपके दूसरे कर्म अपने आप छूट जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मेरे भाइयों, जिन, जो लोग, जो जिन्होंने मुझे मेल किया था, जिन्होंने मुझे पूछा था इन सारे विषयों के ऊपर, मैंने उनके लिए ये वीडियो बनाया। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।